आज के विडियो में किसी टेबल में हम कॉलम या रो इंसर्ट करने के दो तरीके सीखने वाले हैं तो सबसे पहला तरीका है मैं चाहता हूँ जैसे स्टूडेंट नेम फादर नेम के बाद में मदर नेम भी एक कॉलम होना चाहिए ताकि स्टूडेंट की मदर का नाम भी हम यहाँ पर इंटर कर सकें तो इसके लिए मुझे एक कॉलम इंसर्ट करने की जरूत है और कॉलम इंसर्ट करने के लिए पहला तरीका है सबसे पहले तो हम जहां पर भी चाह रहे हैं उस कॉलम पर हमने क्लिक किया कि मुझे हिंदी के प और इंसर्ट राइट तो सेलेक्टेट कॉलम के राइट में एक नया कॉलम इंसर्ट होकर आ जाएगा ची करते हैं ऐसे ही सेलेक्टेट कॉलम के लेफ्ट में करेंगे तो लेफ्ट में एक नया कॉलम इंसर्ट हो जाएगा यह पहला तरीका हो गया इंसर्ट करने का ऐसे दूसर पर insert में हमें मिलेगा insert column to the right, तो right hand side पर एक नया column insert होगा, Ctrl plus Z, यह हमने column insert किया, column की तरह ही अगर row insert करना चाहरे हैं, तो उसके लिए भी तरीका वही है, जहां हम चाहरे हैं, जिस row को हम चाहरे हैं, उस row को हमने select किया, select करने पर हमें पहला तरीका है, layout tab में insert above और below, तो selected row के पहले एक नहीं row insert होकर आजाएगी और अगर insert below करेंगे, तो selected row के नीचे एक नहीं row insert होकर आएगी, यह तो पहला तरीका होगया, दुसरा तरीका है, select किसी row को select किया, right click पर हमें मिलेगा insert और insert row above करेंगे, तो उपर एक row insert हो जाएगी, और किसी रो को select करने के बाद, insertatin main, insert row below करेंगे तो selected row के नीचे एक नई row insert हो जाएगी ठीक है तो column या row insert करने के लिए हमारे पास दो तरीके हैं किसी column या row को select करके सबसे पहला तरीका layout tab में insert और दूसरा तरीका है select करके right click करने पर हमें मिलता है insert ठीक है तो तरह से हम column या row insert कर सकते हैं वीडियो कर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को like किजेगा share किजेगा और हमारे चैनल को subscribe करने के साथ बैल को एक्टिव कली जेगा ताकि आगे आने वाले वीडियो की notification भी आपको सही समय पर मिल जाए धन्यवाद